Hello friends, Glitters Infotech की एक नई और फ्रेश वीडियो में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है और मैं प्रशांत पराशर आज आपके लिए लेके आया हूं एक Valencia का स्मार्ट डिजिटल लॉक। ये एक ऐसा डिजिटल लॉक है जिसको आप अपने Fingerprint से एक्सेस कर सकते हैं। इस पे कीपैड दिया हुआ है जिसपे आप अपना पासकोड डाल के इसको एक्सेस कर सकते हैं। इसको आप RFID टैग से एक्सेस कर सकते हैं या फिर इसको आप इस मैकेनिकल की से एक्सेस कर सकते हैं। इस लॉक के अंदर आपको मिलते हैं मल्टी लेवल एक्सेस कंट्रोल्स, इसके अंदर आपको मिलते हैं डबल ऑथेंटिकेशन, इसके अंदर आपको मिलते हैं अलार्म इंडिकेटर्स, वॉइस कंट्रोल्स और साथ साथ इमरजेंसी बैटरी का ऑप्शन भी है इसके अंदर। तो बताऊंगा इस वीडियो में इसके बारे में, करूंगा इसके अनबॉक्सिंग। तो चलिए करते हैं कुछ tech की बात Glitters Infotech के साथ। तो ये है Valencia के Hola Smart Lock की एक रिटेल पैकिंग और एक कॉरुगेटेड पैकिंग है, बहुत ही सिंपल पैकिंग है। और इस पैकिंग के अंदर जो आपको लॉक मिलता है उसको आप Fingerprint से एक्सेस कर सकते हैं, कीपैड से एक्सेस कर सकते हैं, उसको RFID से या फिर मैकेनिकल की से भी एक्सेस कर सकते हैं। और ये जो ब्रांड है Valencia, ये आसा एब्लॉय कंपनी का है और आसा एब्लॉय एक ऐसी कंपनी है जो कि ग्लोबल लीडर है एक्सेस सिस्टम्स के अंदर। और इस बॉक्स के अंदर जो डोर लॉक है उसका प्रोडक्ट कोड है होला सीजी और ये बायोमेट्रिक टाइप लॉक है और इसका जो एमआरपी है वो 21,999 है, बट ऑनलाइन ये आपको बहुत ही सस्ते प्राइस पे मिल जाएगा। और इसका जो बेस्ट Buy Link है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां पे क्लिक करके आप इसको एक बहुत ही सस्ते प्राइस पे परचेज कर सकते हैं। और इस बॉक्स के अंदर आपको मिलती है एक User Manual और इसके साथ मिलते हैं आपको ये दो RFID टैग्स और एक है इसकी बैक साइड में आपको मिलती है इसकी ड्रिलिंग इंस्टॉलेशन इंस्ट्रक्शंस। और इसके अलावा आपको इसके अंदर मिलती हैं कुछ स्क्रूज और एसेसरीज इस लॉक को लगाने के लिए। इसके अलावा इसके अंदर मिलती हैं आपको चार डबल AA Batteries और एक इसके अंदर आपको मिलता है इसका मैकेनिकल लॉक सेट और उसकी चाबी, और एक ये मिलता है इसके अंदर आपको इसका लॉकिंग यूनिट और इस ट्रे के नीचे आपको मिलता है इसका एक आउटडोर यूनिट और एक इंडोर यूनिट। तो ये है इसका आउटडोर यूनिट और अभी जो हमारे पास लॉक है ये कैंपेन Gold में है और इसमें एक ब्लैक वर्जन भी आता है। इसकी आगे डेमो के टाइम पे आपको इसका ब्लैक वर्जन भी दिखाऊंगा। तो ये जो इसके अंदर कलर कॉम्बिनेशन है कैंपेन Gold और ब्लैक का, ये इसको बहुत ही प्रीमियम लुक देता है। और ये है इसका आउटडोर यूनिट और एक हमें इसके अंदर मिलता है इसका इंडोर यूनिट। और इंडोर यूनिट में भी ये जो कलर कॉम्बिनेशन है ब्लैक और कैंपेन Gold का बहुत ही सुंदर लगता है। और अब आपको एक इसका डेमो देता हूं और आपको दिखाता हूं कि लॉक कैसे काम करते हैं। तो ये है इस लॉक का एक आउटडोर पैनल जो कि दरवाजे की बाहर की तरफ लगा होगा और ये है एक इसका इंडोर पैनल जो कि दरवाजे की अंदर की तरफ लगा होगा। और ये जो आउटडोर पैनल है ये कंप्लीटली ग्लॉस फिनिश का है। इसमें एक RFID टैग का ऑप्शन है, एक इसके अंदर एक डोरबेल दी हुई है जिसको प्रेस करके इसकी डोरबेल बजती है, और एक इसमें कीपैड दिया हुआ है जिसमें आप पासवर्ड डाल के इसको एक्सेस कर सकते हैं। यहाँ Fingerprint स्कैनर है और बॉटम में इसके एक एक की होल है जहां पे आप इसमें की लगाकर इसको एक्सेस कर सकते हैं। और नीचे Valencia की ब्रांडिंग है और एक कंप्लीटली ग्लॉस फिनिश के अंदर है। और इसका जो हैंडल है ये मैट फिनिश के अंदर है। तो ये जो कॉम्बिनेशन है मैट और ग्लॉस का, बहुत ज़्यादा प्रीमियम लगता है। और ये हैंडल आपका ग्लॉस फिनिश में इसलिए नहीं है क्योंकि अगर एक ग्लॉस फिनिश के अंदर होता तो जब भी आप इसको पकड़ते तो इसके अंदर आपके फिंगर इंप्रेशंस आते और ये बार बार गंदा होता, आपको इसको साफ करना पड़ता। और ये जो इसका इंडोर यूनिट है कंप्लीटली मैट फिनिश के अंदर है और इसके अंदर टॉप पे एक स्लाइडिंग डोर है जिसको आप ओपन करके इसके अंदर बैटरी चेंज कर सकते हो। इसके अंदर बैटरी कंपार्टमेंट है, इसके अंदर डबल ए की चार बैटरीज लगती हैं और इसी तरीके से इसको आप नीचे स्लाइड डाउन करके बंद कर सकते हैं। इसका हैंडल है, एक यहाँ पे चाइल्ड लॉक दिया हुआ है और साथ साथ एक ये डू नॉट डिस्टर्ब का लॉक है। और इस लॉक के अंदर एक ही लैच दिया हुआ है, इसके साथ ये तीन बोल्ट दिए हुए हैं इसको लॉक करने के लिए और एक ये नीचे बॉटम पे दिया हुआ है डेड लॉक जो कि इसका डू नॉट डिस्टर्ब लॉक है। और आप जब भी इस लॉक को यूज करेंगे ये आपको लाइट इंडिकेटर्स तो देगा ही, साथ साथ आपको वॉइस कमांड भी देगा। अगर कोई अननोन पर्सन इसको एक्सेस करता है तो ये रेड कलर की लाइट इंडिकेटर आती है और ये प्रॉम्प्ट करता है फेल का। और इसको अनलॉक करने के लिए हम अपनी Fingerprint का यूज कर सकते हैं। ये अनलॉक होने के बाद लाइट ग्रीन हो जाती है और ये जो है प्रॉम्प्ट भी करता है कि इट्स नाउ अनलॉक्ड. और इसके अलावा इसके अंदर एक डोरबेल भी है जिसको अगर हम प्रेस करके रखते हैं तो इसकी डोरबेल रिंग हो जाती है। इस तरीके से इसकी डोरबेल रिंग होती है। इसके साथ साथ इसको हम एक्सेस करने के लिए इसमें जो कीपैड है इसका यूज कर सकते हैं। तो इसमें अपना पासवर्ड डालेंगे हम वन टू थ्री। ये पासवर्ड डालने के बाद हैश प्रेस करेंगे और ये हमारा अनलॉक हो जाएगा। और इसके अलावा इसको अनलॉक करने के लिए आर एफ आई डीज भी हम इसमें यूज कर सकते हैं। RFID लगाते ही अनलॉक हो गया। इसके अलावा इसमें जो एक की कंपार्टमेंट है इसका भी यूज करके हम इसको अनलॉक कर सकते हैं। तो ये जो मैकेनिकल की साथ मिली थी हमें, इसका भी यूज करके हम इसको अनलॉक कर सकते हैं। इस तरीके से की अंदर डालकर इसको जब हम प्रेस करेंगे तो हमारा डोर ओपन हो जाएगा। तो इस डोर को एक्सेस करने के बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट ऑप्शंस हैं और इसके अंदर डबल ऑथेंटिकेशन भी आपको मिलती है। मतलब आप कॉम्बिनेशन कर सकते हैं कोई भी दो चीज़ों का इसको एक्सेस करने के लिए, अपनी Fingerprint के साथ RFID का या फिर अपनी Fingerprint के साथ नंबर की पैड का। जब भी आप इसमें Fingerprint और पासवर्ड डालेंगे तभी एक्सेस होगा, या फिर अगर सिंगल मोड पे है तो आप कोई भी एक अपनी ऑथेंटिकेशन से इसको एक्सेस कर सकते हैं। और इसके अंदर जो सबसे अच्छा फीचर है वो है पासवर्ड स्क्रैम्बलिंग का। उस फीचर का यूज करके अगर कोई अननोन पर्सन आपके साथ है और आप इसमें अपना पासवर्ड डाल रहे हैं तो आप अपने पासवर्ड के साथ कोई भी कॉम्बिनेशन ऐसा डाल सकते हैं जिसकी वजह से सामने वाला पर्सन कंफ्यूज हो जाएगा और उसको आपका पासवर्ड नहीं पता लगेगा। जैसे कि इसमें मैं अपना पहले पासवर्ड डालूंगा वन टू थ्री, और ये पासवर्ड डालने के बाद मैं कुछ भी रैंडम कीज प्रेस करूंगा और प्रेस करने के बाद मैं हैश प्रेस करूंगा तो ये मेरा लॉक अनलॉक हो जाएगा। या फिर जो मैंने रैंडम कीज प्रेस करी हैं ये मैं अपने पासवर्ड डालने से पहले भी डाल सकता हूं। और इस लॉक की बैक साइड में एक स्पीकर दिया हुआ है जहां से वॉइस प्रॉम्प्ट्स आते हैं। और इसके अलावा इसमें एक बॉटम में चाइल्ड लॉक का भी बटन दिया हुआ है जिसको हम प्रेस करने के बाद इस लॉक को फ्री कर सकते हैं। अक्सर क्या होता है, घर में अगर छोटे बच्चे होते हैं तो घर से बाहर जाने के लिए बार-बार जो है दरवाजे को खोलते हैं, तो जब हम इसको चाइल्ड लॉक पे लगा देंगे तो उसके बाद ये हैंडल हमारा फ्री हो जाएगा। इसको आप कितना भी प्रेस करेंगे यहाँ से आपका डोर ओपन नहीं होगा। दोबारा इस डोर को ओपन करने के लिए आपको चाइल्ड लॉक ऑफ करना पड़ेगा। और इसी के नीचे एक नॉब दी हुई है जो कि डू नॉट डिस्टर्ब का काम करती है। अगर आप घर में कुछ ऐसा काम कर रहे हैं कि आप चाहते हैं कि उस टाइम पर कोई भी आपके घर में एंटर ना हो तो आप इसको प्रेस कर सकते हैं। तो ये प्रेस होने के बाद अब बाहर से अगर ये डोर अनलॉक भी हो जाएगा तो भी कोई इसको ओपन करके एक्सेस नहीं कर पाएगा, डोर ओपन नहीं होगा। और इसको जब आप दोबारा ओपन कर देंगे तो उसके बाद ये डोर हमारा जो है डू नॉट डिस्टर्ब से हट जाएगा, उसके बाद इस डोर को कोई भी एक्सेस कर पाएगा। और इस डोर लॉक के अंदर आपको अलार्म इंडिकेटर्स भी मिलते हैं। अगर आपकी बैटरी लो है तो ये आपको इंडिकेट करेगा, अगर रॉन्ग पासवर्ड एंटर हुआ है तो आपको इंडिकेट करेगा। और इसके अंदर इंट्रूशन अलार्म भी है। और इसके अंदर जो बैटरीज लगी हुई हैं उसकी लाइफ छः महीने से लेके एक साल तक है, डिपेंड करता है आपकी यूसेज के ऊपर। और अगर आप घर के बाहर हैं और आपकी बैटरी डेड हो चुकी है तो उस केस में आप इसको या तो चाबी से एक्सेस कर सकते हैं या फिर इसके नीचे एक माइक्रो यूएसबी का पोर्ट दिया हुआ है जहां पे आप अपना पावर बैंक लगा के इसको पावर देके इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो अभी जो हमारी ट्रेडिशनल लॉक्स हैं उनको अगर आपने लॉक करना है तो आपको उसकी चाबी का यूज़ करना पड़ेगा, उसमें चाबी लगाने के बाद उस दरवाजे को आपको लॉक करना पड़ेगा। मगर इसके केस में बहुत आसान है, अगर आपको इस डोर को लॉक करना है अपने तो आपने सिर्फ इसके हैंडल को पकड़ना है और पकड़ने के बाद इसको ऊपर की तरफ स्लाइड करना है। बस ऊपर स्लाइड करने के बाद इसके जो बोल्ट्स हैं एक्टिव हो जाएंगे और आपका डोर लॉक हो जाएगा। और ऐसा आप अंदर की साइड से भी कर सकते हैं और बाहर की साइड से भी कर सकते हैं। ऊपर स्लाइड होते ही बस आपका जो डोर है वो लॉक हो जाएगा। और अगर आपको Valencia का ये smart door lock purchase करना है तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां से क्लिक करके आप इसको एक बहुत ही सस्ते प्राइस पे परचेज कर सकते हैं। और मैं ऐसी ही टेक्नोलॉजी और गैजेट से रिलेटेड वीडियोस रेगुलर बनाता रहता हूं। अगर आप भी चाहते हैं ऐसी वीडियोस रेगुलर देखना तो यूट्यूब के ऊपर Glitters Infotech चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि मेरी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। फिर मिलूंगा आपको एक नई वीडियो में नई इंफॉर्मेशन या नई गैजेट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।